दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा तथा आरओ एआरओ यानी समीक्षाधिकारी सहायक समीक्षाधिकारी के लिए प्रस्तुत है सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। ये अभ्यास सेट यूपीपीएससी द्वारा आयोजित अन्य परीक्षाओं जैसे गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, government degree college assistant professor, LT grade तथा अन्य परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, इसमें परीक्षाओं की दृष्टि से स्तरीय प्रश्नों को शामिल किया गया है जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए अति संभावित तथा महत्वपूर्ण हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। दोस्तों, इस प्रैक्टिस सेट में हम कुल 30 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो पहले प्रश्न पर आ जाते हैं। ये सामान्य विज्ञान का प्रश्न है दोस्तों। देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण गंधक यौगिक, गंधक यानी सल्फर यौगिक है। दूसरा कथन है कि प्याज काटने पर सल्फोनिक अम्ल के कारण आंखों में आंसू आते हैं। इनमें से कूट की सहायता से आपको बताना है कि कौन से कथन सही हैं। तो इसमें केवल एक सही हो जाएगा। दोस्तों, लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण गंधक यौगिक यानी सल्फर का यौगिक है। दूसरा कथन सही नहीं होगा क्योंकि शब्दों पर ध्यान दीजिएगा। प्याज काटने पर सल्फोनिक अम्ल नहीं दोस्तों, सल्फेनिक अम्ल होता है। सल्फेनिक अम्ल के कारण आंखों में आंसू आते हैं। तो देखिए, लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण गंधक यानी सल्फर का यौगिक है। दोस्तों, आप जानते हैं कि लहसुन का उपयोग दर्द निवारक के रूप में भी किया जाता है और प्याज काटने पर सिंथेज नामक एंजाइम एक निकलता है जो प्याज में उपस्थित सल्फाक्साइड को सल्फेनिक अम्ल में परिवर्तित कर देता है, न कि सल्फोनिक अम्ल में। तो थोड़ा सा अंतर है, माइन्यूट अंतर है सल्फेनिक और सल्फोनिक में। तो ये सल्फेनिक अम्ल के कारण आंखों में आंसू आते हैं प्याज काटने पर, न कि सल्फोनिक अम्ल के कारण। तो इसमें आपका कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? केवल एक। तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार-बार परीक्षाओं में पूछा भी गया है कि जैव उर्वरक यानी बायो फर्टिलाइजर के रूप में प्रयुक्त होने वाला जलीय फर्न कौन सा है। देखिए, टेरिडियम, एजोला, साल्विनिया या मर्सीलिया। तो इसमें से कौन सा जलीय फर्न जो है वो जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, एजोला। दोस्तों, एजोला एक जलीय फर्न है और इसकी पत्तियों की पृष्ठीय सतह पर कुछ गुहिकाएं पाई जाती हैं। उसमें एनाबीना एजोला की मदद से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करके एक उत्तम जैव उर्वरक सिद्ध होता है। तो याद रखिएगा, एजोला जलीय फर्न है जो कि जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन लंबे समय तक सपनों यानी ड्रीम्स को याद रखने में सहायक होता है? कई साथी ऐसे होते हैं जो रात में सपने देखते हैं लेकिन भूल जाते हैं, उसमें एक विटामिन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आपको बताना है कि कौन सा विटामिन लंबे समय तक सपनों को याद रखने में सहायक होता है। Vitamin A, D, vitamin B six या विटामिन सी। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, विटामिन बी सिक्स। दोस्तों विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायराडॉक्सिन भी है और जल में घुलनशील होने वाला ये विटामिन सपनों को याद रखने में सहायक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, लंबे समय तक सपनों को याद रखने में विटामिन बी सिक्स सहायक होता है। बी सिक्स का रासायनिक नाम पायराडॉक्सिन होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। पहल इसमें दो कथन दिए गए हैं, आपको इनके आधार पर बताना है कि कौन सा कथन सही है। देखिए, पहला है रेटिना की शंकु यानी कोन कोशिका से प्रकाश की तीव्रता का आभास होता है। आपको बताया गया है कथन एक में कि रेटिना की शंकु यानी कोन से प्रकाश की तीव्रता का आभास होता है। दूसरा है कि रेटिना की छड़ यानी रॉड कोशिका से रंग का ज्ञान होता है। तो इसमें से कौन सा कथन आपका सही है? तो अगर जो आप देखेंगे, आप याद करिए, जब आप आँख की संरचना या मानव नेत्र के बारे में पढ़ते हैं तो उस हिसाब से न तो पहला कथन सही है और न ही दूसरा सही है, क्योंकि रेटिना की शंकु कोशिका से रंग का आभास होता है, न कि प्रकाश तीव्रता का। और दूसरा, रेटिना की जो छड़ कोशिका होती है जिसको राड कोशिका कहा जाता है दोस्तों, इससे रंग का नहीं बल्कि प्रकाश तीव्रता का ज्ञान होता है। तो अब आप जान गए, सही उत्तर इसका हो जाएगा न तो एक न दो। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रेटिना की जो शंकु कोशिका होती है दोस्तों, उससे किसी वस्तु के रंग का आभास होता है, और रेटिना की जो राड कोशिका यानी छड़ कोशिका होती है उससे प्रकाश की तीव्रता का ज्ञान होता है। तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। इन कथनों में से दोनों ही कथन आपके सही नहीं हैं। अगला प्रश्न आसान सा है आपके लिए, बताना है आपको दो कथन दिए गए हैं, इनमें से कौन से कथन सही हैं और फिर कोड के सहायता से उसका सही उत्तर देना है। पहला कथन है कि हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन सिद्धांत पर आधारित है। तो बिल्कुल सही है, आप जानते हैं कि जो हाइड्रोजन बम होता है वो नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है। दूसरा, एटम बम यानी परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर आधारित है। तो बिल्कुल सही, दोनों ही कथन आपके सही हैं।
कथन देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा, एक और दो दोनों सही हो जाएंगे। आप जानते हैं दोस्तों हाइड्रोजन बम का विकास एडवर्ड टेलर के द्वारा किया गया था और ये नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर आधारित है। एटम बम की खोज जे आर ओपेनहीमर के नेतृत्व में अमेरिका के द मैनहट्टन प्रोजेक्ट द्वारा किया गया था और परमाणु बम दोस्तों ये नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, ये सामान्य विज्ञान का ही प्रश्न है। इसमें आपको दो सूचियां दी गई हैं, सूची एक और सूची दो। इसमें सही सही मिलान करना है राशि और उनके मात्रकों का। देखिए विभवांतर, तो विभवांतर का मात्रक जो है वोल्ट होता है, प्रदीप्त घनत्व का लक्स है, ज्योति फ्लक्स ल्यूमेन होता है और चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर होता है। तो सीधे सीधे सुमेलित हो गया। विभवांतर का मात्रक वोल्ट है, प्रदीप्ति घनत्व का लक्स, ज्योति फ्लक्स का ल्यूमेन और चुंबकीय फ्लक्स का वेबर। तो सीधे सीधे सही उत्तर हो जाएगा एक दो तीन चार, यानी ए का पहला, बी का दूसरा, सी का तीसरा और डी का चौथा। अगले प्रश्न पर आते हैं। आसान सा प्रश्न है आपके लिए कि वायुयान की गति मापने वाला उपकरण कौन सा है। ऑप्शन देखते हैं, टैकोमीटर, एक्टियोमीटर, टेलेक्स या ओडोमीटर। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? टैकोमीटर, ऑप्शन ए। दोस्तों जान लीजिए कि टैकोमीटर का प्रयोग जो है ये वायुयान और मोटर नाव जो होते हैं उनकी गति मापने के लिए किया जाता है। और देखिए एक्टियोमीटर का प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो एक्टियोमीटर का प्रयोग सूर्य किरणों की तीव्रता मापने में किया जाता है। ओडोमीटर, दोस्तों ओडोमीटर का प्रयोग वाहनों द्वारा चली गई दूरी मापने के लिए किया जाता है। टेलेक्स क्या है, ये आपके लिए प्रश्न है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा टेलेक्स का उपयोग क्या है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सही सुमेलन करना है सूची एक का सूची दो से। यहाँ पर आप देखिए फ्लिंट कांच, तो फ्लिंट कांच का उपयोग दोस्तों कैमरा और दूरबीन बनाने में किया जाता है। सोडा कांच जो है ट्यूबलाइट और बोतल बनाने में प्रयुक्त होता है। पाइरेक्स कांच प्रयोगशाला के उपकरण बनाने में भी प्रयोग किए जाते हैं। और क्रुक्स कांच परावैगनी विकिरण जो है परावैगनी किरणों से बचाने वाले लेंस बनाने में क्रुक्स कांच का प्रयोग किया जाता है। तो ए का पहला, बी का दूसरा, सी का तीसरा और डी का चौथा। एक बार फिर से जान लीजिए, फ्लिंट कांच का उपयोग कैमरा और दूरबीन लेंस के निर्माण में होता है। सोडा कांच ट्यूबलाइट और बोतल निर्माण में, पाइरेक्स कांच प्रयोगशाला के उपकरण में और क्रुक्स कांच का प्रयोग दोस्तों परावैगनी किरणें यानी जो हमारी अल्ट्रा वायलेट वेव्स होती हैं सूर्य से आने वाली, उसको बचाने वाले लेंस में परावै क्रुक्स कांच का प्रयोग किया जाता है। तो एक दो तीन चार ऑप्शन ए आपका सही सुमेलित हो जाएगा।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, सही सुमेलन करना है। इसमें सूची एक में आपका विस्फोटक दिए गए हैं और सूची दो में उनके अन्य नाम दिए गए हैं, उनसे सही सुमेलन करना है। दोस्तों देखिए, ट्राई नाइट्रोफिनाल एक महत्वपूर्ण विस्फोटक है और एक, दोस्तों इसको पिक्रिक अम्ल भी कहा जाता है। ट्राई नाइट्रोफिनाल को व्यापारिक या बिजनेस लैंग्वेज में पिक्रिक अम्ल कहा जाता है। आरडीएक्स, आरडीएक्स को हेक्सोजन भी कहा जाता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सप्लोसिव इसका फुल फॉर्म है और दोस्तों इसको हेक्सोजन कहा जाता है। ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन इसको नोबेल का तेल भी कहते हैं दोस्तों, और ट्राईनाइट्रोटाल्वीन को टीएनटी, टीएनटी का फुल फॉर्म ट्राईनाइट्रोटाल्वीन होता है। तो विस्फोटक और उनके अन्य नामों से सही सुमेलन इस तरह से आप कर सकते हैं। ट्राईनाइट्रोफिनाल को पिक्रिक एसिड कहा जाता है, आरडीएक्स को हेक्सोजन भी कहते हैं, ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन को आयल, नोबेल आयल यानी नोबेल का तेल, और ट्राईनाइट्रोटाल्वीन को टीएनटी कहा जाता है। तो एक तीन दो चार, देखिए एक तीन दो चार ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम श्रेणी उत्तोलक का उदाहरण नहीं है? प्रथम श्रेणी उत्तोलक आप जानते हैं कि उत्तोलक प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी और तृतीय श्रेणी के होते हैं। इनमें से आपको बताना है कि कौन प्रथम श्रेणी का उत्तोलक का उदाहरण नहीं है। कैंची, साइकिल का ब्रेक, सरौता और हैंडपंप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सरौता। सरौता दोस्तों ये द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है और कैंची, साइकिल का ब्रेक और हैंडपंप जो हैं ये प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में आते हैं। तो सरौता प्रथम श्रेणी के उत्तोलक का उदाहरण नहीं है। दोस्तों द्वितीय श्रेणी का जो उत्तोलक होता है इसमें आलंब यानी भार और आयाम के बीच भार स्थित होता है। आलंब और आयाम के बीच भार स्थित होता है। ध्यातव्य है कि प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में आलंब, आयाम और भार के बीच में स्थित होता है। तो देखिए प्रथम श्रेणी के उत्तोलक जो होते हैं इसमें आलंब बीच में होता है, आलंब बीच में। द्वितीय श्रेणी के, द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में भार बीच में होता है, याद रखिएगा। और तृतीय श्रेणी के उत्तोलक में आयास, आयास जो है ये आपका ये आ, आ, बीच में स्थित होता है। तो देखिए प्रथम इसको आप इस सूत्र से याद कर सकते हैं, प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में आलंब बीच में, द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में भार बीच में और तृतीय श्रेणी के उत्तोलक में आयास बीच में होता है। यानी जो बल लगाने का वो होता है वो बीच में होता है। तो इसका एक फार्मूला है आ भा आया। तो आलंब बीच में प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में, द्वितीय श्रेणी में भार बीच में और तृतीय श्रेणी में आयास बीच में होता है। तो सरौता यहाँ पर द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है क्योंकि भार यहाँ पर बीच में होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, साबुन द्वारा चिकने पदार्थों को हटाया जाता है किस प्रक्रिया के द्वारा? स्कंदन, परासरण, पायसीकरण या फिर अधिशोषण। तो आपको बताना है साबुन द्वारा जो चिकने पदार्थ होते हैं उनको किस प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाता है। तो सही उत्तर है पायसीकरण, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों साबुन जो है सोडियम और पोटेशियम के वसीय लवण वाले यौगिक होते हैं। इनके अणुओं में दो भाग होते हैं, वसा में घुलनशील लंबी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला और दूसरा जल में विलेय ध्रुवीय भाग। और पायसीकरण के दौरान साबुन का जो अध्रुवीय एल्किक समूह होता है दोस्तों सी सत्रह एच पैंतीस, ये तेल या ग्रीस को घोल लेता है और ध्रुवीय समूह जल में घुल जाता है। रगड़ने पर ये चिकनाहट को छोटी-छोटी बूंदों के रूप में तोड़कर साफ कर देता है। तो ये प्रक्रिया साबुन द्वारा चिकने पदार्थों को हटाए जाने की प्रक्रिया पायसीकरण कहलाती है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? देखिए यूरिया, डीएपी, पोटेशियम नाइट्रेट या फिर सोडियम सल्फेट। तो आप जानते हैं दोस्तों यूरिया, यूरिया, डीएपी और पोटेशियम नाइट्रेट ये उर्वरक के उदाहरण हैं, सोडियम सल्फेट उर्वरक नहीं है। तो आप जान लीजिए सोडियम सल्फेट जो है ये, ये जो हमारे ऑर्गेनिक द्रव होते हैं उनको सुखाने के लिए सोडियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है, ये रासायनिक उर्वरक नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। प्रश्न है कि मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो इसमें ऑप्शन बताने की जरूरत नहीं है, आप जानते हैं पिट्यूटरी या पीयूष ग्रंथि जिसको हिंदी में कहते हैं। दोस्तों पिट्यूटरी या पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड कहा जाता है क्योंकि इससे जो हार्मोन निकलता है वो अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को भी नियंत्रित करते हैं। तो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि इसमें पिट्यूटरी ग्रंथि है, इसको पीयूष या मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इसमें दो कथन दिए गए हैं, उसके बाद आपको कोड दिए गए हैं। कथन का परीक्षण करके आपको सही कोड से उत्तर देना है। पहला कथन है कि एड्स विषाणु में आरएनए प्लस प्रोटीन होता है और दूसरा है कि एड्स एक रेट्रो विषाणु से होता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर इस प्रश्न का होगा कि दोनों ही कथन आपके सही हैं, एक और दो दोनों।
ऐसा इसलिए है क्योंकि एड्स जो है दोस्तों एचआईवी वायरस से होता है, जो कि एक रेट्रो विषाणु है। तो दूसरा कथन आप जान लीजिए कि एड्स में रेट्रो एड्स जो है रेट्रो विषाणु से होता है, सही है। और आरएनए के निर्माण के लिए आनुवांशिक सूचनाएं देने वाले वायरस को रेट्रोवायरस कहते हैं। दोस्तों एचआईवी धनात्मक एल रेशे वाले आरएनए की दो प्रतियों से मिलकर बना है। तो एड्स विषाणु में आरएनए प्रोटीन होता है, आरएनए और प्रोटीन, और ये एक रेट्रो विषाणु से होता है। दोनों ही कथन इसके सही हैं। अगला प्रश्न है आपका, पूछा गया है कि कुष्ठ रोग का कारण क्या है? जीवाणु, कवक, विषाणु या प्रोटोजोआ। तो बताइए दोस्तों कुष्ठ रोग का कारण क्या है? ये है जीवाणु। देखिए कुष्ठ रोग माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री और माइक्रोबैक्टीरियम लेप्रोमाटोसिस नामक जीवाणुओं के कारण होता है। तो याद रखिएगा कुष्ठ रोग या लेप्रोसी जो है दोस्तों इसका कारण जीवाणु है। अगला प्रश्न देखिए, सूची एक और सूची दो में पुस्तक और उनके लेखकों के नाम दिए गए हैं और आपको सही उत्तर का मिलान करना है। सूची एक का सूची दो का मिलान करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए यहाँ पर ऑटोबायोग्राफी एंड अननोन इंडियन, ये नीरद सी चौधरी द्वारा लिखित पुस्तक है। इंडिया ए वुंडेड सिविलाइजेशन यानी भारत एक घायल घायल सभ्यता, वी एस नायपाल द्वारा लिखी गई पुस्तक है। कन्फेशंस ऑफ ए लवर ये मुल्क राज आनंद की पुस्तक है और द इंग्लिश टीचर ये आर के नारायण द्वारा लिखी गई पुस्तक है। तो एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, आपको याद भी हो जाए। Autobiography of an unknown Indian Nirad C Chaudhuri, India a wounded civilisation V S Naipaul, confessions of a lover Mulk Raj Anand की और द इंग्लिश टीचर ये आर के नारायण की लिखी पुस्तक है। तो देखिए पहले का दो हो जाएगा, ए का दो, बी का चार, दो चार एक तीन। देखते हैं कौन सा विकल्प आपका सही उत्तर होता है। ऑप्शन बी सही उत्तर है, दो चार एक और तीन आपका सही सुमेलन हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? देखिए V D Savarkar, V D Savarkar द्वारा लिखी पुस्तक the Indian war of independence बिल्कुल सही है। आर सी मजूमदार द्वारा लिखी पुस्तक है the sepoy mutiny and revolt of 1857 सही है। Radha Kamal Mukherjee Awadh in revolt 1857 to 1858 ये आपका सही नहीं है, क्योंकि ये राधा कमल मुखर्जी द्वारा लिखित पुस्तक नहीं है, बल्कि अवध इन रिवोल्ट 1857 टू 58 ये रुद्रांगसु मुखर्जी।
थोड़ा सा कठिन नाम है, रुद्रांगसु मुखर्जी इनका नाम है, कंफ्यूज मत होइएगा, ये राधा कमल मुखर्जी नहीं, Rudrangshu Mukherjee Awadh in revolt 1857 to 58 के लेखक हैं। और एस बी चौधरी की पुस्तक है civil rebellion in the Indian mutinies 1857 to 1859। तो ऑप्शन सी आपका सही सुमेलित नहीं है, अन्य पुस्तकें सही सुमेलित हैं। अवध इन रिवोल्ट 1857 टू 1858 ये रुद्रांशु मुखर्जी की पुस्तक है, राधा कमल मुखर्जी की नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। और दोस्तों ये जो चार घटनाएं दी गई हैं इनका कूट से सही घटनाओं का कालक्रम आपको मिलाना है। तो देखिए 1929 का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, ये दोस्तों ये आप जान लीजिए कि ये दिसंबर माह में 1929 में लाहौर अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो आप जानते हैं 5 मार्च 1931 को हुआ था, 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन ये 26 से 31 मार्च, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ 26 से 31 मार्च 1931 के बीच हुआ था 1931। और राजगुरु की फांसी, तो भगत सिंह राजगुरु और सुखदेव की फांसी 23 मार्च 1931 को हुआ था। तो सन जो हैं ये तीन घटनाओं के तो ईयर सेम मिलते हैं, लेकिन इसमें डेट का आपको अंतर करना है। तो देख लीजिए 1929 का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन ये दिसंबर 1929 में, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन 26 से 31 मार्च 1931 के बीच, और राजगुरु भगत सिंह और सुखदेव की फांसी 23 मार्च 1931 को हुई थी। तो आप अगर जो क्रम चयन करेंगे तो सबसे पहले आएगा कौन सा, 1929 का लाहौर अधिवेशन एक हो जाएगा, सबसे पहले एक होगा। उसके बाद देखते हैं, उसके बाद दो हो जाएगा 5 मार्च 1931। उसके बाद कौन सी घटना आएगी, 4 नंबर आएगा, ये 4 नंबर राजगुरु को फांसी 23 मार्च 1931 को हुई थी, 4। और फिर 26 से 31 मार्च के बीच भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन 3 हो जाएगा। तो 1 2 4 3 आपका सही सुमेलन हो जाएगा या सही क्रम हो जाएगा। आइए देखते हैं, 1 2 4 और 3 ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अब आते हैं अगले प्रश्न पर दोस्तों, नीचे दिए गए घटनाक्रमों को उनकी तिथि के अनुसार क्रमबद्ध कीजिए और अंत में कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए ये भी इसी हमारे पहले प्रश्न की तरह ही है। बंग भंग का निर्णय यानी बंगाल विभाजन का निर्णय कब लिया गया था बताइए? ये 20 जुलाई 1905। देखिए 20 जुलाई 1905 को बंग भंग का निर्णय लिया गया था।
और कांग्रेस के उद्देश्य के रूप में स्वराज्य को स्वीकार कब किया गया था? तो ये आप जानते हैं 1906 के कोलकाता अधिवेशन में कांग्रेस के उद्देश्य के रूप में स्वराज को स्वीकार किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी। तीसरा है स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा, तो ये 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा हुई। और सूरत विभाजन आप जानते हैं 1907 1907 में हुआ था। तो क्रम देखते हैं, क्रम क्या होगा। सबसे पहले एक यानी बंगाल विभाजन का निर्णय लिया गया, उसके बाद आएगा आपका आ, सा, सात अगस्त 1905 स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा, तीन हो जाएगा। फिर आपका दो आएगा कांग्रेस के उद्देश्य के रूप में स्वराज का स्वीकार करना, और फिर लास्ट में चार। तो एक, तीन, दो और चार देखते हैं विकल्प एक, तीन, दो और चार, ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित घटनाओं का उनके कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये प्रश्न इतना इंपॉर्टेंट है कि पहले जो है ये पीसीएस परीक्षा में हर बार रिवाइज करता था, यूपी पीसीएस चाहे लोअर पीसीएस हो, आरओ आरओ हो या कोई भी परीक्षा आयोग द्वारा ये प्रश्न बार-बार आता था। अब थोड़ा सा प्रश्नों के रिवाइज करने की प्रवृत्ति घट गई है, लेकिन कहीं ना कहीं बीच में ये प्रश्न अवश्य ही पूछ लिया जाता है, कोई ना कोई घटना इससे संबंधित जो होती है ये पूछ ली जाती है, तो इसलिए आप इस प्रश्न को डेट वाइज याद रखिएगा। देखिए दोस्तों, गांधी इरविन समझौता आप जानते हैं कब हुआ था? 5 मार्च 1931 को, 1931, फिफ्थ ऑफ मार्च 1931 ये गांधी इरविन समझौता। पूना पैक्ट कब हुआ था? तो डेट याद रखिएगा 24 सितंबर 1932, 1932 में पूना पैक्ट हुआ था। और इसके बाद पूर्ण राष्ट्रीय स्वतंत्रता की घोषणा कब की गई थी? तो ये 31 दिसंबर 1929 था। 1929 ये लाहौर अधिवेशन था कांग्रेस का। 31 दिसंबर 1929 को पूर्ण स्वाधीनता की घोषणा की गई। और सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो ये डेट याद रखिएगा 6 अप्रैल, 6 अप्रैल 1930 यानी 1930। तो अब इस आधार पर आप क्रम बताइए कि सही क्रम क्या होगा, बताइए। तो सबसे पहले 1929 में पूर्ण राष्ट्रीय स्वतंत्रता की घोषणा की गई, 3 आएगा। उसके बाद कौन सी घटना आएगी? सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 से शुरू हुआ, तो ये 4 हो जाएगा। फिर गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 1 हो जाएगा। और फिर उसके बाद पूना पैक्ट है 24 सितंबर 1932 को, 2 हो जाएगा। तो 3 4 1 और 2, 3 4 1 और 2, कौन सा ऑप्शन? ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। जो तिथियां हैं उनको आप विशेष रूप से याद कर लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, यहाँ पर सूची एक और सूची दो का सुमेलन करना है और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, Butler committee report, Butler committee report किस लिए गठित की गई थी? तो ये भारतीय राज्यों और सर्वोच्च शक्ति यानी ब्रिटिश क्राउन के बीच संबंधों पर आधारित थी बटलर कमेटी रिपोर्ट। ए का दूसरा हो जाएगा। हार्टोग समिति, दोस्तों हार्टोग समिति ये ब्रिटिश भारत में शिक्षा की अभिवृद्धि के लिए ये समिति गठित की गई थी, बी का चौथा है। और हंटर कमेटी, ये जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए हंटर कमेटी का गठन किया गया था। और मूडीमैन समिति की रिपोर्ट, ये मांटेग्यू चेम्सफोर्ड समिति की रिपोर्ट का परीक्षण करने के लिए मूडीमैन समिति रिपोर्ट आई थी। तो ये महत्वपूर्ण सुमेलन आपका हो जाएगा और इसे इसे इस तरह से सुमेलित आप कर सकते हैं। इसका कोड क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का तीसरा। तो दो चार एक तीन, आइए देखते हैं कौन सा विकल्प आपका सही होगा। दो चार एक तीन ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा विभिन्न कमेटी और उनसे संबंधित विषयों के मिलान में। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। यहाँ पर आपको घटनाएं दी गई हैं, इन पर विचार करना है और फिर कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करना है। सबसे पहले तो आपको इन घटनाओं की तिथि यानी डेट याद होना चाहिए या वर्ष याद होना चाहिए कि कौन सी घटना किस वर्ष में हुई थी। तो पहला देखिए, भारत के किसी राज्य में सबसे पहले लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई साम्यवादी दल की सरकार, तो ये केरल में 1957 में चुनी गई थी। भारत के किसी भी राज्य में यानी सर्वप्रथम केरल में लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई साम्यवादी दल की सरकार बनी थी और केरल के मुख्यमंत्री ई एम एस नंबूदरीपाद बने थे और स्वतंत्र भारत में पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ था। और देखिए, भारत का उस समय का सबसे बड़ा bank Imperial Bank of India, जिसका नाम बदलकर स्टेट बैंक रखा गया था। स्टेट बैंक, तो भारतीय स्टेट बैंक ये 1955 में इंपीरियल बैंक का नाम एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रखा गया था। एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो ये वर्ष था 1953। 1953 में दोस्तों एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण किया गया। और गोवा स्वतंत्र भारत का अंग कब बना? तो गोवा 1962। देखिए दोस्तों 1962 में आप देखिए कि कार्रवाई कब हुई थी, 1961। 1961 में भारतीय सेना द्वारा सैन्य कार्रवाई के जरिए गोवा को भारत में अधिग्रहित किया गया था और एक संविधान संशोधन किया गया, बारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ के द्वारा गोवा को संघ शासित क्षेत्र के रूप में स्थापित किया गया और 1987 यानी उन्नीस सौ सत्तासी में गोवा एक पूर्ण राज्य बन गया था। तो गोवा स्वतंत्र भारत का अंग कब बना था? तो ये उन्नीस सौ बासठ में गोवा को संघ शासित क्षेत्र के रूप में और उन्नीस में पूर्ण राज्य बनाया गया था। तो अब देखिए अब क्रम क्या होगा आपका। तो यहाँ पर एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ तिरपन सबसे पहले आएगा, तीन, उसके बाद 1955 आएगा स्टेट बैंक कब नाम रखा गया, तो दो, उसके बाद भारत के किसी राज्य में सबसे पहले लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई साम्यवादी दल की सरकार उन्नीस सौ सत्तावन, तो एक हो जाएगा। और गोवा स्वतंत्र भारत का अंग कब बना था, तो उन्नीस सौ बासठ, तो ये तीन दो एक चार, तीन दो एक चार क्रम देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर तीन दो एक चार सही क्रम आपका ऑप्शन बी हो जाएगा सही उत्तर। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और कालक्रम के अनुसार आपको सजाना है, कौन सी घटना पहले हुई, कौन सी घटना बाद में। तो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। देखिए, लाला हरदयाल द्वारा गदर पार्टी की स्थापना कब की गई थी, तो 1913 यानी 1913 में लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की थी। तो प्रश्न देखिए इंपॉर्टेंट है। लाला हरदयाल द्वारा दोस्तों ये गदर पार्टी की स्थापना 1913 में की गई थी। गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 में की गई थी, 1905। हिक्की, जेम्स ऑगस्ट हिक्की के बंगाल गजट का प्रकाशन कब किया गया था, तो ये 1780 में कोलकाता से इसका प्रकाशन हुआ था। और सर विलियम जोन्स ने बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की थी, तो 1784 यानी 1784 में। तो सही क्रम क्या हो जाएगा, सबसे पहले तीन आएगा हिक्की 1780 में बंगाल गजट का प्रकाशन, फिर उसके बाद चार आएगा विलियम जोन्स द्वारा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना, उसके बाद आपका आएगा गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी दो, और लास्ट में एक आएगा 1913 में गदर पार्टी की स्थापना सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में लाला हरदयाल के द्वारा। तो तीन चार दो और एक आपका सही क्रम हो जाएगा। देखते हैं ऑप्शन तीन चार दो और एक, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है कि द्विशासन का अर्थ या द्वैध शासन का अर्थ प्रशासन के विषयों का दो वर्गों में विभाजन था। कारण है कि प्रांतों में उत्तरदायी शासन के बोध का परिवर्तन कराने का प्रयत्न किया गया था। तो दोस्तों 1919 का जो एक्ट था उसमें सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन क्या हुआ था कि जो प्रांतीय प्रशासन था, प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली प्रारंभ की गई थी और इसमें प्रांतीय विषयों को दो भागों में बांटा गया, आरक्षित और हस्तांतरित। हस्तांतरित विषयों का प्रशासन विधायिका के सदस्यों को सौंपकर उत्तरदायी शासन का बोध कराने का प्रयास किया गया। और जो एक्ट था 1919 का, उसमें प्रस्तावना में प्रांतों को उत्तरदायी सरकार स्थापित करने के लिए कदम उठाने पर बल देने की बात कही गई थी। और इस तरह कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या करता है। तो देखिए ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, 1935 के भारत सरकार अधिनियम की कुछ विशेषताएं थीं। पहला है इसमें आप देखिए, गवर्नरी प्रांतों में द्वैध शासन की समाप्ति यानी abolition of diarchy in states, तो बिल्कुल सही है। 1935 के जो शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम था, इसमें गवर्नरी प्रांतों में द्वैध शासन की समाप्ति कर दी गई थी। और दूसरा है गवर्नरों को विधायी क्रियाओं में निषेधाधिकार यानी वीटो की शक्ति, स्वयं द्वारा विधि बनाने की शक्ति मिल गई, तो बिल्कुल सही है। और सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के नियम की समाप्ति ये सही नहीं है 1935 के अधिनियम के अंतर्गत। आप जान लीजिए दोस्तों, 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम था उसमें प्रांतों के दोहरे शासन के स्थान पर स्वशासन मिला, आरक्षित और हस्तांतरित विषयों में अंतर समाप्त हुआ और गवर्नरों को आरक्षित और बचाव की संज्ञा के अधीन व्यक्तिगत निर्णय और विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करने का अधिकार दिया गया। तो ये तो महत्वपूर्ण है, द्वैध शासन की समाप्ति हो गई। और दूसरा ये हुआ कि गवर्नरों को विधायी क्रियाओं में निषेधाधिकार की शक्ति और विधि बनाने का अधिकार दिया गया। साथ ही 1935 के अधिनियम द्वारा एक महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि गवर्नर को अध्यादेश जारी करने का भी अधिकार दिया गया। और इस अधिनियम के द्वारा दोस्तों सांप्रदायिक और वर्गीय मतदाता मंडलों का विस्तार हुआ, न कि समाप्ति हुई। यानी सांप्रदायिक और जो वर्गीय मतदाता मंडल थे उनकी समाप्ति के स्थान पर उसका विस्तार हुआ और अनुसूचित जाति, मुसलमान, सिख, यूरोपीय, भारतीय ईसाई, एंग्लो इंडियन और भारतीय मुसलमान, इन सभी को पृथक पृथक प्रतिनिधित्व मिल गया। तो कथन तीन आपका सही नहीं होगा, एक और दो आपके सही हैं 1935 के भारत सरकार अधिनियम की विशेषता के संबंध में, तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण, इसमें आपको इसके आधार पर सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, कथन है कि 1946 में मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी, सही है। कारण है कि 1946 में गठित अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हुई थी, सही है। दोस्तों दोनों ही कथन और कारण दोनों सही हैं यहाँ पर, लेकिन कारण जो है कथन की व्याख्या नहीं करता है। कैबिनेट मिशन प्लान को बहुत अनिच्छा से जो है लीग पाकिस्तान के न मानने पर कांग्रेस और लीग ने स्वीकार किया था, यानी कैबिनेट मिशन प्लान को अनिच्छा से स्वीकार किया गया था। और 10 जुलाई 1946 को जब नेहरू ने कहा कि समूहीकरण अनिवार्य नहीं है और समूह ब और स के राज्य असम और उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में शामिल होने से इनकार कर सकते हैं, तो इसके बाद मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान को अस्वीकार किया और डायरेक्ट एक्शन का प्रस्ताव किया, सीधी कार्रवाई का।
बाद में वायसराय ने कांग्रेस के जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार बनाने का निमंत्रण दिया और इसमें मुस्लिम लीग को भी शामिल करने को कहा गया, जिसे उसने अस्वीकार किया गया। लेकिन बाद में वायसराय के पुनः सुझाव देने पर मुसलमानों के हितों की रक्षा के लिए 13 अक्टूबर 1946 के प्रस्ताव द्वारा इसमें सम्मिलित होना स्वीकार किया गया। तो आप जान लीजिए कि कथन और कारण यहाँ पर दोनों सही हैं, लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, नीचे कुछ स्थानों की सूची दी गई है, उनका नामोल्लेख कीजिए जहां भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकारों की स्थापना हुई थी। आपको बताना है कि वो कौन-कौन से स्थान हैं इन चारों में से जहां पर भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार स्थापित हुए थे। ऑप्शन है आपके बलिया, सतारा, हजारीबाग और पटना में। तो दोस्तों अगर जो हम भारत छोड़ो आंदोलन 1942 की बात करें तो इस आंदोलन के दौरान देश में कई स्थानों पर समानांतर सरकार यानी ब्रिटिश शासन से इतर एक अलग सरकार की स्थापना की गई थी। इसमें बलिया था अगस्त 1942 में चित्तू पांडे के नेतृत्व में। तामलुक एक जगह है मिदनापुर में बंगाल में सितंबर दिसंबर 1942 से 1944 तक यहाँ की जातीय सरकार ने कार्यक्रम प्रारंभ किया। और सतारा महाराष्ट्र में 1943 से मई 1946 तक सबसे लंबे समय तक चलने वाली सरकार थी और यहाँ पर एंटी गवर्नमेंट के नाम पर समानांतर सरकार स्थापित की गई थी। और सतारा में why we Chauhan और नाना पाटिल इसके प्रमुख थे और उड़ीसा के तलचर में भी कुछ समय तक समानांतर सरकार रही थी। तो ऑप्शन में बलिया और सतारा ये एक और दो ऑप्शन में हैं, तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। एक और दो में दोस्तों यहाँ पर समानांतर सरकारें गठित की गई थी। याद रखिएगा बलिया, तामलुक यानी मिदनापुर, सतारा, इसके अलावा तलचर उड़ीसा में भी समानांतर सरकार स्थापित हुई थी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत में एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था? आगा खां, यम जिन्ना, लियाकत अली खां या मोहम्मद इकबाल? तो सही उत्तर है मोहम्मद इकबाल, ऑप्शन डी। और आप जान लीजिए दोस्तों 1930 में मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में अध्यक्षीय भाषण में मोहम्मद इकबाल ने सबसे पहले एक पृथक मुस्लिम राज्य या अलग मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, कांग्रेस प्रशासित प्रदेशों में मुस्लिमों की शिकायतों से संबंधित रिपोर्टों पर विचार कीजिए। इसमें तीन रिपोर्टें हैं, पीपरपुर रिपोर्ट, शरीफ रिपोर्ट और Muslim suffering under Congress rule.
तो इन रिपोर्टों का सही कालानुक्रम आपको चुनना है। देखिए पीपरपुर रिपोर्ट दोस्तों ये 1938 की रिपोर्ट है, 1938 की। शरीफ रिपोर्ट कब की है? तो ये मार्च उन्नीस सौ उनतालीस की है, मार्च उन्नीस सौ उनतालीस ये मार्च की है। और इसी तरह Muslim suffering under Congress rule ये दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस की रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट को फजलुल हक रिपोर्ट भी कहा जाता है, जिसको Muslim suffering under Congress rule कहते हैं। तो सही क्रम कांग्रेस प्रशासित प्रदेशों में मुस्लिमों की शिकायतों से संबंधित जो रिपोर्टें हैं, पीपरपुर 1938 की, शरीफ रिपोर्ट मार्च उन्नीस सौ उनतालीस की और Muslim suffering under Congress rule ये दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस की है। सही कोट आपका हो जाएगा 1 2 3, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, विनोबा भावे द्वारा भूदान आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया गया था? पोचमपल्ली, वारंगल, इलाहाबाद या नागपुर? तो डेट याद रखिएगा 18 अप्रैल, ये तिथि था 18 अप्रैल 1951 यानी 18 अप्रैल 1951। ये इसमें विनोबा भावे द्वारा पोचमपल्ली जो वर्तमान में तेलंगाना में है और जब विभाजन नहीं हुआ था या उस समय ये आंध्र प्रदेश में था तत्कालीन, लेकिन वर्तमान में ये तेलंगाना में है पोचमपल्ली, वहाँ से भूदान आंदोलन प्रारंभ किया गया था। और पहला भूदान तेलंगाना के पोचमपल्ली के जमींदार श्री रामचंद्र रेड्डी द्वारा दिया गया था। और विनोबा भावे को भूदान आंदोलन का प्रणेता कहा जाता है दोस्तों। 18 अप्रैल 1951 को इन्होंने पोचमपल्ली तेलंगाना से भूदान आंदोलन प्रारंभ किया था। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। UPPCS RO ARO GIC प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा assistant professor, government degree college, LT grade और लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित अन्य परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के लिए ये विशेष प्रैक्टिस सेट हमने जो है प्रस्तुत किया है और इसको हम आगे भी कंटिन्यू करेंगे। हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये प्रश्न आपके लिए कितना उपयोगी और लाभदायक हैं। चूँकि प्रश्न स्तरीय हैं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, R O A R O, G I C, G D C, L T grade और जो अन्य परीक्षाएं होती हैं जैसे वन सेवा परीक्षा, इसके अलावा ए पी ओ परीक्षा या फिर जो हमारी पी सी एस जे की परीक्षा होती है, जहां भी सामान्य अध्ययन के प्रश्न पूछे जाते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही लाभदायक होगा। आप सभी इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा ताकि आगामी परीक्षाओं में जब ये प्रश्न पूछे जाएं तो आप उनको सही-सही अटेम्प्ट कर सकें। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।